Hello friends, welcome to our class. तो कैसे हैं भाई सभी के सभी लोग, और थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हो जाए। मेरा नाम तेज बहादुर सिंह है, मैं हिंदी और UPSPECIAL पर्टिकुलर दो सब्जेक्ट आपको पढ़ाता हूँ। तो आज हम जो है UPSPECIAL का एक मोटा मोटा आइडिया लेने वाले हैं, ओवरव्यू, एक संक्षिप्त परिचय। आज हमारी और आपकी पहली क्लास है भाई, तो पहली क्लास को हम एक इंट्रोडक्शन जो होता है, जो एक व्यू होता है कि हम यूपी के बारे में क्या क्या जानते हैं, या यहाँ से शुरुआत करते हैं हम यूपी को, जो जो शुरुआत की बातें हैं हम थोड़ा सा चर्चा करते हैं। तो चलो भाई बिना देरी किए सबसे पहले हम यूपी में मंडल की चर्चा करेंगे। किसकी चर्चा करेंगे भाई? मंडल की चर्चा करेंगे। अगर उत्तर प्रदेश में देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में कुल जो है ये अट्ठारह मंडल हैं। कितने मंडल हैं भाई? अट्ठारह मंडल हैं। और अट्ठारह मंडल में से आपको यहां से एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, जो लास्ट वाला मंडल है, कौन सा? अट्ठारहवां मंडल। तो अट्ठारहवां मंडल जो है साल दो हज़ार आठ में बनाया गया। कौन सा है बच्चे? तो ये अलीगढ़ है आपका अट्ठारहवां मंडल। कौन सा है? अलीगढ़ है। ठीक, तो ये तो हमने बताया मंडल के बारे में, और इसके साथ साथ आपसे मंडल के साथ साथ नगर निगम के बारे में पूछा जाए, सारी चर्चाएं हम करेंगे। सबसे पहले हम मंडल के बारे में जानकारी लेंगे, कौन कौन से जिले हैं, और हाँ खास करके जो यहाँ से बड़े जिले हैं, जो ज्यादा जिलों वाले हैं, इनको बड़ा मंडल बोला जाता है। मंडल को संभाग भी बोल देते हैं। इसको एक और नाम से हम जानते हैं, क्या बोलते हैं बच्चे? इसे संभाग भी बोल देते हैं। तो चलो भाई सबसे पहले हम शुरुआत कर लेते हैं लखनऊ मंडल की। लखनऊ मंडल में कौन कौन से जिले हैं? तो लखनऊ मंडल के अंतर्गत एक तो लखनऊ जिला आ जाएगा, दूसरा उन्नाव आ जाएगा, और तीसरा रायबरेली, सीतापुर, हरदे हरदोई और ये लखीमपुर खीरी। अब यहीं पर आपके करंट में एक बात चर्चा में चल रही है भाई। एक बात कौन सी चर्चा में चल रही है? आपने पढ़ा होगा एन सी आर के बारे में। किसके बारे में? एन सी आर जो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र होता है, नेशनल कैपिटल रीजन। तो इसी के तर्ज पर एक एस सी आर बनाया जा रहा है। एस सी आर क्या होता है भाई? तो ये स्टेट कैपिटल रीजन, यानी कि राज्य राजधानी क्षेत्र के अंतर्गत जो भी आ जाते हैं उसको हम यहां से इंक्लूड करते हैं। ठीक, अब इसमें से जो है कुछ एक जिले हैं, कौन कौन से, जो आ, राजधानी लखनऊ के इर्द गिर्द है। उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? राजधानी लखनऊ है। ठीक, तो राजधानी लखनऊ के बारे में आपको पता है, इसके इर्द गिर्द जैसे कि यहां से आ, सटा हुआ जिला बाराबंकी है, बाराबंकी के बाद आपका हरदोई है, रायबरेली है, ये सारे जिले कुछ कुल मिलाकर छह जिले जो है आपके शामिल करे गए हैं किसमें? एस सी आर में। तो ये हल्का सा हमने चर्चा करा कि बस इससे जुड़ी हुई बातें कभी कभी पूछ ली जाती हैं। आज के चर्चा में सिर्फ आपको इसके मोटे मोटे यूपी के जो मुख्य मुख्य बातें हैं उसको हम देखते हुए चलते हैं। चलो भाई, तो मंडल को पढ़ेंगे। यहां से आपने देखा कि जो आपका राजधानी लखनऊ है, लखनऊ मंडल के अंतर्गत आपके कुल कितने जिले हो गए, तो यहां से आपने देखा छह जिले। अगला देखेंगे कानपुर, तो कानपुर मंडल के अंतर्गत भी छह जिले हैं। कौन कौन सा? कानपुर नगर, कानपुर देहात, इटावा, फर्रुखाबाद और कन्नौज, और इसके बाद औरैया। तो ये कानपुर मंडल के अंतर्गत सम्मिलित छह जिले हो गए। ठीक, अगली बात हम कर लेते हैं आपसे नेक्स्ट पेज पर। तो ये भाई अंग्रेजी माध्यम वालों के लिए सारी बातें सेम है, जो भी यहाँ से जानना समझना है सारी चीजें एक साथ दी गई हैं। या आ, अगला यहाँ से आ, राज लखनऊ का एक बार फिर से रिवाइज कर देते हैं। लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, सीतापुर, हरदोई, लखीमपुर खीरी। कानपुर में फिर वही सारी जिले आपके आ जाएंगे। और यहाँ से मेरठ जिला को आप पढ़ लेंगे, मेरठ, गाजियाबाद, बुलंदशहर और गौतम बुद्ध नगर, और इसके साथ बागपत और हापुड़ हो जाएगा। ठीक, चलो अगला देख लेते हैं हम अलीगढ़ मंडल। तो अलीगढ़ मंडल के अंतर्गत भी चार जिले सम्मिलित करे गए हैं। कौन कौन से भाई? तो अलीगढ़ मंडल के अंतर्गत अलीगढ़, एटा, हाथरस और कासगंज। तो यहां से आप देखेंगे कुल मिलाकर चार जिले यहां से सम्मिलित करे गए। कितने जिले? तो ये चार जिले जो है यहां से सम्मिलित करे गए हैं, किसमें? अलीगढ़ मंडल के अंतर्गत। तो भाई ये सारी चीजें आपसे पूछी जाती हैं, किस मंडल के अंतर्गत कौन सा जिला है। ठीक, अगला देखेंगे आगरा मंडल, आगरा, मथुरा, फिरोजाबाद और मैनपुरी। इसके बाद हम वाराणसी मंडल को देखेंगे, वाराणसी, जौनपुर, गाजीपुर और चंदौली। ठीक, तो यहां से जो गाजीपुर है इसको एक संज्ञा दी जाती है, क्या बोलते हैं भाई? इसको बोल देते हैं काशी की बहन, काशी की बहन। तो यहां से कुछ जिलों के बारे में जो मोटी मोटी चीजें हैं जो आपसे मुख्यतः करके पूछी जाती हैं उसकी भी हम चर्चा करते चलेंगे। ठीक, तो यहां से जो गाजीपुर है इसको क्या बोलते हैं? काशी की बहन। तो इससे भी आप इस चीज को जोड़ सकते हैं कि इसे काशी की बहन बोला जाता है, इसलिए कहां पर है? वाराणसी मंडल में सम्मिलित है। ठीक, ये एक याद करने का, समझने का तरीका है कि काशी की बहन किसे बोला जाता है? गाजीपुर को। तो ये आपके किसमें है? वाराणसी मंडल में है। और वाराणसी का पहले नाम क्या था भाई? जो आप महाजनपद की बात करेंगे तो काशी दिखेगा आपको। ठीक, अगला देखेंगे गोरखपुर। गोरखपुर में चार जिले, गोरखपुर, महाराजगंज, देवरिया और कुशीनगर। ठीक, अगला मंडल हम देखेंगे देवी पाटन मंडल, और देवी पाटन मंडल का मुख्यालय कहां पर है? गोंडा। तो ये क्वेश्चन आपसे सीधे के सीधे पूछ लिया गया था कि जो देवी पाटन मंडल है इसका मुख्यालय कहां पर है, तो कहां पर बताएंगे? गोंडा में बताएंगे। यहां से चार जिले सम्मिलित हैं, गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती और बहराइच। कितने जिले हो गए भाई? देवी पाटन मंडल के अंतर्गत चार जिले हो गए यहां से, गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती और बहराइच हो जाएगा। अगला हम देखेंगे बरेली। बरेली मंडल में बरेली जिला आ जाएगा, बदायूं, शाहजहांपुर और पीलीभीत जिला आ जाएगा। कौन सा? पीलीभीत। अब यहां से और आ, पीलीभीत से आपको याद रखना है ओ डी ओ पी के बारे में, एक जिला एक उत्पाद। तो यहां से एक जिला एक उत्पाद क्या है बच्चे? बांसुरी। ठीक, देखिए भाई हमारा थोड़ा सा पढ़ाने का एक तरीका ऐसा है कि कुछ जो मुख्य मुख्य प्रश्न बनते रहते हैं, कोई सा भी टॉपिक चल रहा हो उसमें उस चीज की चर्चा करते चलते हैं। हो सकता है टॉपिक पढ़ाते ध्यान में ना आए, या अभी से आपको पता रहेगा तो टॉपिक पढ़ेंगे और बेहतर तरीके से रिवाइज होगा, एक बार और रिवाइज हो जाएगा। तो जो चीजें अभी रिसेंटली आपके एग्जाम में पूछी गई हैं, एग्जाम का एनालिसिस होता है हमें हर एग्जाम का जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसके बारे में, और जो भी अन्य चीजें जुड़ी हुई हैं तो थोड़ा थोड़ा सा हम चर्चा भी करते चलते हैं। ठीक, चलो भाई, तो पीलीभीत से बांसुरी एक जिला एक उत्पाद हो जाएगा। और यहीं से जो सबसे बड़ा यानी कि मैक्सिमम जो है, मैक्सिमम साइज की बांसुरी जो बनाई गई थी, सबसे ज्यादा सबसे बड़ी बांसुरी जो बनाई गई थी ये बांसुरी कहां से? तो पीलीभीत के बारे में। और पीलीभीत से एक बात और कनेक्ट कर लेंगे, क्या कनेक्ट कर लेंगे? यहां से जो शारदा नदी है, कौन सी है बच्चे? जो शारदा नदी है, शारदा नदी यूपी और नेपाल की सीमा को डिसाइड करता है। किसको? यूपी और नेपाल की सीमा को डिसाइड करता है। ठीक, तो ऐसे एक चीज इसको भी समझ लेंगे। अगला हम देखेंगे यहां से मुरादाबाद मंडल। मुरादाबाद मंडल में पांच जिले कुल सम्मिलित है। पहला जिला है मुरादाबाद, रामपुर, बिजनौर, अमरोहा और संभल। ठीक, तो ये क्या है? ये मुरादाबाद मंडल के अंतर्गत पांच जिले आपने देखे, मुरादाबाद, रामपुर, बिजनौर, अमरोहा और संभल। ठीक, चलो भाई अगला देख लेते हैं। तो यही सारी बातें आपकी अंग्रेजी माध्यम में। प्रयागराज मंडल की बात कर लेते हैं, किसकी? प्रयागराज मंडल। तो यहां से प्रयागराज, प्रतापगढ़, फतेहपुर और कौशाम्बी। अब यहां से जो प्रतापगढ़ और कौशाम्बी है ये किसके लिए जाने जाते हैं बच्चे? तो ये अमरूद के लिए। जो अमरूद का उत्पादन होता है, पूछा जाता है यूपी में अमरूद के उत्पादन वाले कौन कौन से जिले हैं, तो प्रयागराज, कौशाम्बी, आप अयोध्या और इसके साथ साथ राजधानी लखनऊ, ये सभी के सभी क्या हैं? अमरूद के उत्पादन के लिए जाने जाते हैं। और जो प्रतापगढ़ है भाई, तो प्रतापगढ़ को किसके लिए जानेंगे बच्चे? ये आंवला की खेती के लिए। किसके लिए? आंवला की खेती। और आंवला में विटामिन सी जो है मैक्सिमम पाई जाती है, ये भी बात पूछी जाती है।
और एक बात याद रखेंगे, जो प्रतापगढ़ में आंवला की खेती होती थी, आंवला की क्या होती थी भाई, यहां पर देख लेंगे, आंवला की खेती होती थी, इस खेती को जो है उद्योग का दर्जा दे दिया गया है। किसका? उद्योग का। यानी कि जो खेती होती थी, खेती होती थी, खेती को कृषि यानी कि एग्रीकल्चर को कृषि कृषि से हटाकर आंवले की खेती को इंडस्ट्री में इंक्लूड कर दिया गया, उद्योग में, क्योंकि यहां से आ, भाई सरकार तो चाहती है हमें किसी भी तरीके से रिवेन्यू मिल जाए। तो इसका जो देखा भाई कि जो आंवला है इसका अचार भी बन रहा है, मुरब्बा भी बन रहा है, और तमाम प्रकार की मिठाई वगैरह भी आप लोग खाए होंगे, इसकी बर्फी भी बहुत अच्छी होती है। तो ये सारी चीजें बन रही थी, तो इसको क्या कर दिया गया, सरकारों ने सोचा भाई इसको हम कृषि से हटा देते हैं, जो किसान हैं अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं तो भाई हमको भी थोड़ा सा दे। तो इसको ऐसे याद करेंगे कि जो प्रतापगढ़ आंवले की खेती की जाती थी इसे उद्योग में शामिल कर दिया गया है। ठीक, अगला देखेंगे चित्रकूट धाम। तो चित्रकूट धाम जो है, चित्रकूट मंडल, ये मुख्यालय कहाँ पर है? बांदा में है। जिले कौन से हैं? चित्रकूट, बांदा, हमीरपुर और महोबा। अब महोबा कैसे याद करेंगे भाई? अरे महोबा वही वाला यार, दो वीर भाई यहां से थे, आल्हा और उदल। कौन था? दो वीर भाई आल्हा और उदल। और यही से पूछा जाता है आल्हा कहाँ से संबंधित है, तो आल्हा आप सभी लोग बता देंगे बुंदेलखंड से। कहाँ से बच्चे? बुंदेलखंड से बता देंगे। और खास करके कहाँ से, तो ये महोबा से। ठीक, और महोबा किस लिए जाना जाता है? महोबा पान प्रसंस्करण इकाई भी स्थित है, पान की खेती के लिए जाना जाता है महोबा जिला। ठीक, चलो अगली बात करते हैं मिर्जापुर। मिर्जापुर या यहां से इसको थोड़ा सुधार भी लेंगे भाई, क्या हो जाएगा ये मिर्जापुर हो जाएगा, मिर्जापुर हो जाएगा, इसको भी देख लेंगे। तो मिर्जापुर मंडल में कितने जिले? मिर्जापुर, सोनभद्र और भदोही। अब जो भदोही आ सोनभद्र है बच्चे, ये अपने उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला है। कैसा है? उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला है। सारी चर्चा करी जाएगी भाई, थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखेंगे। अगर सोचेंगे कि पहली क्लास में आ, ये हमने मंडल से शुरुआत की कि सबसे पहले जिले मंडल के बारे में ही पूछा जाता है। अगर आज की ये जो पूरी कंप्लीट क्लास हमने अगर पूरा कम कंप्लीट कर दिया, अगर टाइम का थोड़ा सा अभाव है, पूरी चीजें अगर डिस्कस कर ली तो किसी भी एग्जाम में आप बैठ जाएंगे, यहाँ से तीन चार क्वेश्चन तो आपके सीधे के सीधे एग्जाम में आ जाएंगे। ठीक, ये इंट्रोडक्शन की संक्षिप्त क्लास जो है बड़ी ही जबरदस्त है। ठीक, चलो भाई अगली बात देखेंगे यहां से आजमगढ़ मंडल को। तो आजमगढ़ मंडल में तीन जिले, आजमगढ़, मऊ और बलिया। बलिया के बारे में याद रखेंगे, ये उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला है। कौन सा जिला है? उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला है।
अगला हम देखेंगे बस्ती। बस्ती मंडल के अंतर्गत बस्ती जिला, सिद्धार्थनगर और संत कबीर नगर। कौन सा? संत कबीर नगर। तो यहां से एक बात ध्यान रखेंगे, तीन तो हमने बड़े बड़े बताए, कौन कौन से? राजधानी लखनऊ मंडल, लखनऊ मंडल के अंतर्गत छह जिले, कानपुर मंडल और इसके साथ साथ मेरठ की बात हमने करी। तो ये सबसे बड़े मंडल वाले आ, सबसे बड़े मंडल है। ठीक, अगला देखेंगे, अब छोटे छोटे भाई देख रहे हैं, मिर्जापुर, आजमगढ़, बस्ती और अगला देखेंगे झांसी। तो झांसी में झांसी, ललितपुर और जालौन, ये तीन हो जाएंगे। सहारनपुर मंडल की बात कर लेंगे बच्चे, तो यहां से सहारनपुर जिला, मुजफ्फरनगर और शामली हो जाएगा। आगे देखते हैं हम अयोध्या मंडल के बारे में। अयोध्या, सुल्तानपुर, अमेठी, बाराबंकी और अंबेडकर नगर। ये अंबेडकर नगर जो है बच्चे, ये साल उन्नीस सौ पंचानवे में अलग करके किससे बनाया गया था? ये अयोध्या से। जो पहले इसका नाम क्या हुआ करता था भाई? पहले इसका नाम हुआ करता था फैजाबाद। फैजाबाद को हटाकर इसका नाम चेंज कर दिया गया, अयोध्या कर दिया गया। तो अब वर्तमान की बात याद रखेंगे कि जो अंबेडकर नगर जिला है साल उन्नीस सौ पंचानवे में अयोध्या से अलग करके बनाया गया। ठीक, इस बात को सभी लोग याद रखेंगे। हाँ, एक बात यहां पर आपकी छूट जा रही थी भाई, कौन सी बात? तो ये वाली बात कि जो सहारनपुर है और ये शामली, सहारनपुर और शामली से आपको कुछ कुछ याद आ रहा होगा भाई। क्या याद आ रहा होगा? तो ये जो आपका शामली है ये उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला है। कैसा है? ये उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला है। कैसा है? सबसे पश्चिमी जिला है। और जो सहारनपुर है बच्चे, यहां पर लिखेंगे, ये सबसे उत्तरी जिला है। तो एक बात यहां से नोट कर लेंगे सभी के सभी स्टूडेंट कि जो उत्तरी जिला और सबसे पश्चिमी जिला है, उत्तरी जिला सहारनपुर और पश्चिमी जिला शामली, ये दोनों के दोनों एक ही मंडल के अंतर्गत सम्मिलित है। Most of the important question सीधे के सीधे पूछ लिया जाएगा कि जो आपका उत्तरी जिला है और आपका पश्चिमी जिला है, यानी कि सहारनपुर और शामली, ये दोनों किस मंडल के अंतर्गत सम्मिलित हैं? तो यहां से नोट करेंगे कि ये सहारनपुर मंडल के अंतर्गत सम्मिलित हैं। ठीक, जरूर याद रखेंगे सभी के सभी लोग। चलो, अयोध्या मंडल की बात हमने कर ली, यहां से अंबेडकर नगर के बारे में बताया। और यहां से एक गलती जो होती है, जो एग्जाम में गलती होती है, क्या गलती होती है? ये जो बाराबंकी है बच्चे, बाराबंकी, तो बाराबंकी को अक्सर बच्चे ये समझते हैं कि ये राजधानी लखनऊ से सटा हुआ है। कहां से? राजधानी लखनऊ से सटा हुआ है। तो ज्यादातर करके क्या समझ लेते हैं कि ये लखनऊ मंडल के अंतर्गत सम्मिलित है। ना बाबा ना, ऐसी गलती ही नहीं करनी है। हमेशा आपको याद रखना है कि जो बाराबंकी मंडल है ये किसमें सम्मिलित है? ये अयोध्या मंडल में सम्मिलित जिला है। ठीक, और जब भी मंडल से क्वेश्चन बना है और बाराबंकी पूछा गया है तो मोस्ट ऑफ the student ने क्या करा है, गलती करी है किसके बारे में? बाराबंकी किसमें है? जो राजधानी लखनऊ मंडल में है, जो कि सबसे गलत है भाई। हमने यहां से बताया कि ये आपके अयोध्या मंडल में सम्मिलित जिला है। ठीक, तो अब से भाई गलती नहीं करेंगे। अगर आपको पहले से पता था तो अच्छी बात है, अभी पता चला तो ये और अच्छी बात है, हमेशा के लिए याद रखेंगे। ठीक, चलिए अगली बात देख लेते हैं। तो वही सारी बातें यहाँ पर अंग्रेजी माध्यम में भी है। अब ये आपके मंडल तो हमने डिस्कस कर लिए, कुल कितने मंडल आपके हमने अट्ठारह मंडल के बारे में बताया। अट्ठारहवां मंडल हमने कौन सा बताया? अलीगढ़ के बारे में बताया। कौन सा है? जो अलीगढ़ है। अलीगढ़ को हमने बताया साल दो हज़ार आठ में बनाया गया, ये उत्तर प्रदेश का अट्ठारहवें मंडल के रूप में जाना गया। ठीक, अब यहां से जो जिले हैं और उसके हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय, जितने जिलों के मुख्यालय अलग हैं जिलों से, उनके बारे में हम चर्चा करेंगे और सभी को आपको पढ़ लेना है, सारे के सारे पूछे जाते हैं। जो भी जिले हैं उसको जो मुख्यालय अलग है उसकी दृष्टि से ये आपका जरूरी हो जाता है। चलो भाई, सबसे पहले हम शुरू करते हैं अमेठी जिला। तो अमेठी जिले का मुख्यालय कहां पर है? गौरीगंज में है। कहां पर है? अमेठी जिले का मुख्यालय गौरीगंज है। और हाँ भाई, ये UPSPECIAL का ऐसा ही टॉपिक है कि इसको बार बार लिखेंगे पढ़ेंगे आपका अच्छे से तैयार हो जाएगा। एक बार पढ़ेंगे तो कभी नहीं, क्योंकि वो भूल जाता है, चीजें भूलती ही हैं। तो कुछ कुछ करके आपको एक दो बार पढ़ लेना है, फिर आपको कभी भी नहीं भूलेगा। ठीक, अगला है संत कबीर नगर। संत कबीर नगर जिले का मुख्यालय कहाँ पर है? खलीलाबाद में है। गौतम बुद्ध नगर के बारे में याद रखेंगे, गौतम बुद्ध नगर जिले का कहाँ मुख्यालय है? नोएडा में है। और इसके साथ कौशाम्बी जिले का मुख्यालय कहां पर है? तो ये मंझनपुर में है। कहां पर? मंझनपुर में। और इसी कौशाम्बी से पूछा जाता है कि जैन और बौद्ध, जैन व बौद्ध, जैन व बौद्ध दोनों की धर्म स्थली के रूप में कौन जाना जाता है? दोनों की धर्म स्थली, तो जैन और बौद्ध दोनों की धर्म स्थली के लिए कौन जाना जाता है? कौशाम्बी जाना जाता है। कौशाम्बी को हमने क्या बताया? प्रयागराज, कौशाम्बी, राजधानी लखनऊ, अयोध्या, ये सभी किसके लिए जाने जाते हैं? इसको हमने यहाँ थोड़ी देर पहले अभी बताया था आपको, अमरूद उत्पादन के लिए। किसके लिए? अमरूद उत्पादन के लिए। तो ये कुछ कुछ जो स्टैटिक चीजें हैं आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, ऐसे ही हम चर्चा कर, करते चलेंगे। और पर्टिकुलर जब आपका टॉपिक वाइज पढ़ाया जाएगा कृषि उद्योग, तो वहां पर भी हम चर्चा करेंगे। ठीक, चलिए अगली बात करेंगे अंबेडकर नगर। तो अंबेडकर नगर जिले का मुख्यालय क्या है? अकबरपुर है। कौन सा है? अकबरपुर है। अगला है कुशीनगर। कुशीनगर जिले का मुख्यालय है पड़रौना। ठीक, और यहीं पर एक जिला आपका है कानपुर देहात।
कानपुर देहात का जिला क्या है, मुख्यालय क्या है? अकबरपुर माती। तो यहां से एक कंफ्यूजन बनता है भाई। कंफ्यूजन क्या बनता है, ये जो आपने अंबेडकर नगर जिले का मुख्यालय पढ़ा क्या है? अकबरपुर है। और कानपुर देहात का मुख्यालय क्या है? तो ये अकबरपुर माती है। तो यहां पर थोड़ी सी एक तरीका लगाएंगे, क्या लगाएंगे भाई? देखो ये है देहात, कानपुर देहात। तो देहात में आपको मिट्टी धूल मिल जाती है, आराम से मिल जाती है भाई, शहरों में मिलती है, कभी कभी नहीं मिलती है, ठीक। चलो तो ये इसको याद कर लेंगे कि कानपुर देहात का मुख्यालय क्या है? अकबरपुर माती है। एकदम अच्छे से पढ़ लेंगे। देहात से आप जैसे ही कनेक्ट करेंगे, ये क्या है, माती है या माटी ही कनेक्ट कर लेंगे, एग्जाम में माटी नहीं लिखाएगा, माती आएगा, ठीक। तो वहां आपको सही से याद हो जाएगा। तो अकबरपुर माती कानपुर देहात का, और अकबरपुर जो है ये अंबेडकर नगर जिले का मुख्यालय हो जाएगा, ठीक। यहां तक हो गया भाई। अगला देखते हैं सिद्धार्थनगर जिले का मुख्यालय। तो सिद्धार्थनगर जिले का मुख्यालय क्या हो जाएगा? नौगढ़। सिद्धार्थनगर जिले का मुख्यालय नौगढ़ हो जाएगा। और यहां पर भाई जब भी पढ़ाई करेंगे तो एक कोने में छोटा सा नोट भी बनाते चलेंगे। कैसे? जैसे यहां से एक बात बताएंगे भाई, कौन सी बात? तो यहां से बताएंगे बच्चे एक नौगढ़ बांध के बारे में। किसके बारे में? नौगढ़ बांध के बारे में। तो नौगढ़ बांध कहां पर हो जाएगा, इसको अच्छे से नोट कर लेंगे। जो धान का कटोरा है, कौन सा जिला है भाई धान का कटोरा? चंदौली जिला। नौगढ़ बांध चंदौली जिले में है। सिद्धार्थनगर जिले का मुख्यालय नौगढ़ है। तो ये नौगढ़ देखकर जब भी आपका क्वेश्चन पूछा गया है कि नौगढ़ बांध कहां पर है, तो ये सिद्धार्थनगर आपके ऑप्शंस में जरूर दिया रहता है। तो वहां से आपको गलती ना हो इसलिए यहीं पर याद कर लेंगे कि एक तो नौगढ़ क्या है, मुख्यालय है सिद्धार्थनगर जिले का, और ये किस लिए जाना गया भाई? तो ये आपका काला नमक चावल के लिए जाना गया। किसके लिए? काला नमक चावल के लिए जाना गया। जो काला नमक चावल है इसको जी I tag दिया गया था, जी I tag, और जी I tag दस सालों के लिए दिया जाता है, आवश्यकता पड़ने पर इसे फिर से इंक्रीज कर लिया जाता है, बढ़ा लिया जाता है, ठीक। तो काला नमक चावल याद रखेंगे, सिद्धार्थनगर जिले का मुख्यालय नौगढ़ है। और यहीं से बांध जब पूछेगा कि नौगढ़ बांध कहां पर है, तो याद रखेंगे बच्चे कहां पर, ये चंदौली जिले में है। इसको थोड़ा सा क्रिस्टल क्लियर करके एक बार में याद कर लेंगे, दोबारा कंफ्यूजन ना हो, ठीक। अगला देखेंगे यहां से सोनभद्र। तो सोनभद्र जिले का मुख्यालय क्या है? राबर्ट्सगंज है। जालौन देखेंगे, जालौन जिले का मुख्यालय क्या है? उरई है। फर्रुखाबाद, तो फर्रुखाबाद जिले का मुख्यालय क्या है? फतेहगढ़ है। और संभल जो है इसका मुख्यालय क्या है? पवासा। और इसको जो है इसका नाम थोड़ा सा परिवर्तित वगैरह करा गया, तो अभी वर्तमान में इसको क्या बोला जा रहा है? बहजोई बोला जा रहा है। क्या बोला जा रहा है भाई? बहजोई। तो याद रखेंगे अगर पवासा देगा संभल का तो संभल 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 का अगर पवासा देगा तो पवासा लिख लेंगे, अगर बहजोई देगा तो इससे भी आप परिचित रहेंगे, बहजोई लिख लेंगे। ठीक, यानी कि संभल जिले का ये मुख्यालय पवासा है और इसी पवासा के नाम में जो है थोड़ा सा परिवर्तन वगैरह करा गया है, तो दोनों बातें ध्यान रखेंगे। अगली बात है यहां से भदोही, तो भदोही का मुख्यालय क्या हो जाएगा बच्चे? ज्ञानपुर हो जाएगा। ठीक, और भदोही में आपको याद रखना है कालीन अनुसंधान संस्थान के लिए। किसके लिए? कालीन अनुसंधान संस्थान। कई बार आपसे एग्जाम में पूछ लिया गया है कि कालीन अनुसंधान संस्थान कहाँ है। वैसे तो कालीनें वगैरह जो है मिर्जापुर में भी बनाई जाती है, लेकिन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है बच्चे? ये जो है भदोही में है। ठीक, और कंफ्यूजन ना हो इसलिए इसके मुख्यालय से हमने बता दिया कि यहां से कालीन और भदोही, आ, कालीन और ज्ञानपुर। अब वहां से कनेक्ट करेंगे भाई, एक आपकी वेब सीरीज वगैरह आई थी मिर्जापुर, तो यहां से कालीन को तो हटा लेंगे, लेकिन यहां पर जरूर इंक्लूड कर लेंगे कि कालीन भैया जो क्या करते थे, ज्ञान देते थे भाई, तो बस वहीं से आपको समझ में आ जाएगा या याद हो जाएगा। देखो कुछ कुछ एक मोटे मोटे तरीके हैं जिससे आपको याद करना आ, किसी भी तरीके से याद ही कर लेना होता है। ठीक, तो भदोही का क्या हो जाएगा, ये ज्ञानपुर हो जाएगा। चलो भाई अगला देखते हैं यहां से। अब हम देखते हैं नगर निगम के बारे में। किसके बारे में? नगर निगम के बारे में देखेंगे। पहला कौन सा है? राजधानी लखनऊ, दूसरा है गाजियाबाद, तीसरा है आगरा और अलीगढ़, कानपुर, मुरादाबाद, इलाहाबाद, झांसी और वाराणसी और सहारनपुर। तो सहारनपुर के बारे में पूछा गया था क्वेश्चन कि ये कब बनाया गया, तो ये साल दो हज़ार नौ में नगर निगम के रूप में सृजित करा गया, बनाया गया, ऐड करा गया। ठीक, याद रखेंगे। अगली बात यहां से याद रखेंगे मेरठ के बारे में, फिर गोरखपुर और बरेली। ठीक, तो ये किसके बारे में हमने चर्चा करा? नगर निगम। क्या क्या आपने पढ़ लिया? आपने मंडल पढ़ लिया, मंडल को संभाग बोलते हैं, मुख्यालय पढ़ लिया, और अब किस पे चर्चा कर रहे हैं हम? यहां से नगर निगम के बारे में। ठीक, चलो भाई, तो ये आपका आ गया उत्तर प्रदेश का एक छोटा सा मैप जो अपना यूपी है। और अगर बहुत क्लियर नहीं दिखेगा तो अगली क्लास से इसको थोड़ा ठीक कर लिया जाएगा, थोड़ा मैं जल्दी में था तो ठीक। चलो, तो यहां से हमें सिर्फ क्या क्या देखना है भाई, देखना है हमको सबसे उत्तरी जिले के बारे में। कौन सा है? उत्तरी जिले के बारे में हमें यहां से देखना है, सबसे उत्तरी जिला। चलो यहां पर समझाते हैं भाई, इस तरीके से भी आप समझ सकते हैं, ये नॉर्थ हो जाएगा, ये साउथ, ये ईस्ट और ये वेस्ट हो जाएगा। तो जो नॉर्थ वाला है मैप पे भी देखते रहेंगे, सहारनपुर हो जाएगा। ठीक, और ये कौन सा हो जाएगा? तो ये सोनभद्र जिला हो जाएगा। और यहां पर कौन सा जिला है भाई? तो यहां पर है बलिया, और यहां पर कौन सा हो जाएगा? शामली।
ठीक, अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया, क्या बताया भाई, कि जो शामली है और सहारनपुर ये दोनों किस मंडल के अंतर्गत हैं? तो ये दोनों जो है सहारनपुर मंडल के अंतर्गत है। तो पहली बात समझ लेंगे कि जो उत्तरी जिला है, जो पश्चिमी जिला है, ये दोनों एक ही मंडल के अंतर्गत, सहारनपुर मंडल के अंतर्गत सम्मिलित है। ठीक, और सबसे उत्तरी जिला कौन सा हो जाएगा? सहारनपुर। अब सहारनपुर को देखते हैं भाई, ये सीमा उमा कहाँ से साझा करता है, इसकी सीमाओं के बारे में पूछा जाता है। तो सहारनपुर देखेंगे, एक तो यहां से हरियाणा से अपनी बाउंड्री शेयर कर रहा है, दूसरा यहां से उत्तराखंड के साथ, और इसके साथ साथ जो है थोड़ा सा आपका किसके साथ, ये हिमाचल प्रदेश के साथ भी अपना सीमा साझा करता है। यानी कि अगर हम सहारनपुर की बात करेंगे तो यहां से हरियाणा, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, यूके ये उत्तराखंड यहां से समझ लेंगे। ठीक, किसके किसके साथ अपनी बाउंड्री शेयर कर रहा है सहारनपुर? हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। अब जो ये हिमाचल प्रदेश है बच्चे, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा एक ऐसा राज्य है जो सबसे मिनिमम बाउंड्री शेयर करता है या सबसे कम सीमा साझा करने वाला राज्य कौन सा है। तो याद रखेंगे एक पहाड़ी राज्य है हिमाचल प्रदेश है, और किसके साथ अपनी सीमा साझा करता है, तो ये सहारनपुर जो उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला है, इसके साथ सीमा साझा करता है। ठीक, तो यहां से आपने क्या देखा कि जो सहारनपुर है ये तीन जिलों के साथ अपनी सीमा साझा कर रहा है। ठीक, ये है उत्तरी। अब उत्तरी के बाद हम आ जाते हैं यहां से बच्चे किसके बारे में, सोनभद्र को देखते हैं। ये सबसे दक्षिणी जिला है, कौन सा है? उत्तर के बाद दक्षिण, ठीक, यानी कि नॉर्थ के बाद साउथ पे आ जाएंगे। तो ये आपका दक्षिणी जिला कौन सा है? सोनभद्र। सोनभद्र से देखेंगे बिहार के साथ सीमा साझा कर रहा है। बिहार के साथ साथ यहां पर देखेंगे तो ये आपका किसके साथ, मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा कर रहा है। और किसके साथ? बिहार और मध्य प्रदेश, दो मुख्य राज्य हो गए। बिहार से अलग होकर कौन सा बनाया गया? झारखंड। यहां पर देखेंगे हम आपको देखेंगे झारखंड जो है सीमा साझा कर रहा है। और जो आपका मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश से अलग होकर छत्तीसगढ़ बनाया गया है। कब बनाया गया? यही आपके दो हज़ार नौ नवंबर दो हज़ार को तीन चार राज्य इकट्ठे बनाए गए थे भाई। उत्तराखंड आपका अलग हुआ था यूपी से, छत्तीसगढ़ और इसके साथ साथ कौन सा, तो अभी झारखंड की बात हमने करी। ये तीनों एक साथ ही अलग हो गए थे भाई। इन्होंने कहा चलो हम एक डेट पे ही समझौता करके अलग हो जाते हैं। ठीक, तो ऐसे इसको याद कर लेंगे। तो यहां से देखेंगे बच्चे जो सोनभद्र है, सोनभद्र के बारे में देखेंगे, एक तो ये अपनी सीमा किसके साथ साझा कर रहा है? एमपी के साथ। दूसरी अपनी सीमा किसके साथ साझा कर रहा है भाई? तो दूसरी ये बिहार के साथ। ठीक, और इसके बाद हमने बताया छत्तीसगढ़, कौन सा? छत्तीसगढ़।
और चौथा जो है ये आपका झारखंड के साथ। किसके साथ? झारखंड के साथ। तो जो उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला है कौन सा है बच्चे? सोनभद्र। सोनभद्र जो है यूपी का सबसे ज्यादा बाउंड्री शेयर करने वाला जिला है। अभी हाल ही में आपका अठारह अगस्त को एग्जाम हुआ था यूपीपीएससी का, यानी कि यूपीपीसीएस के थ्रू एग्रीकल्चर का एक एग्जाम हुआ था। सीधे ही क्वेश्चन वहां पर पूछा गया कि इनमें से कौन सा एक ऐसा राज्य है जो सबसे ज्यादा, कौन सा एक ऐसा जिला है जो सबसे ज्यादा राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। तो यहां से याद रखेंगे बच्चे, जो सोनभद्र जिला है ये सबसे ज्यादा राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। कितने राज्य? तो चार राज्य के साथ सीमा साझा करता है। अच्छे तरीके से हमने बता दिया, बिहार एमपी याद कर लेंगे, बिहार से झारखंड अलग हुआ और एमपी से छत्तीसगढ़। ठीक, अब एक तरीका और बताएंगे, कौन सा तरीका भाई? एक तरीका यहां से आपको हम बताते हैं, कौन सा, कि जो बिहार है, जो आपका छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़ को याद करने का एक और तरीका है। छत्तीसगढ़ में एक नृत्य होता है बच्चा, कौन सा? कर्मा। कर्मा जो है एक जनजाति द्वारा करे जाने वाला नृत्य है। कौन सी जनजाति? तो ये खरवार जनजाति। तो याद रखेंगे कर्मा नृत्य जो है ये सोनभद्र और मिर्जापुर में करा जाता है। तो सोनभद्र को याद करेंगे कर्मा नृत्य, और ये जनजाति द्वारा करा जाने वाला है तो कर्मा छत्तीसगढ़ में भी करा जाता है। तो आप नृत्य के थ्रू भी इसको जोड़ के याद कर सकते हैं, और वैसे भी क्या इतना याद करना, ये मैप में आपको दिया गया है। यहाँ पर ये सोनभद्र है, ये बिहार है और आपका मध्य प्रदेश है, ये सारी बातें। ठीक, तो हमने उत्तरी देख लिया, दक्षिणी देख लिया। अब बच्चे यहां से हम बात करते हैं सबसे पूर्वी जिले के बारे में। किसके बारे में? सबसे जो पूर्वी जिला है, तो पूर्वी जिला पे तो हमने ढेर सारा लिख डाला भाई। यहाँ है ये आपका बलिया है। कौन सा है? बलिया है। ये सबसे पूर्वी जिला है। सबसे पूर्वी जिला बलिया है। बलिया से एक जिला एक उत्पाद बिंदी है, बलहापारा झील है, इसका नाम बदला गया जयप्रकाश के नाम पर। ऐसे एक साथ दो तीन बातें याद कर लेंगे। ठीक, और बलिया जो है ये अपनी सीमा यहां से आपको दिखाई पड़ रहा है कि ये है बिहार है। क्या है भाई? ये बिहार है। सोनभद्र से अपनी सीमा साझा कर रहा है बिहार, यहां पर हमने बताया। और बलिया अपनी सीमा जो सबसे पूर्वी जिला है बिहार के साथ सीमा साझा कर रहा है। ठीक, ये बात समझ में आ गई। चलो अब आते हैं पश्चिमी जिले पर। तो पश्चिमी जिला यहां से ढूंढते ढूंढते आपको कहां मिलेगा? यहां पर मिलेगा भाई, क्योंकि हमने बताया था जो सहारनपुर है और शामली है एक ही मंडल के अंतर्गत, तो ये सबसे पश्चिमी जिला है शामली। शामली के बारे में आपने देख लिया। अब ये तो एक आइडिया है मोटा मोटा, जब आपको हम जियोग्राफिकल लोकेशन पढ़ाएंगे वहां और अच्छे तरीके से सारी चीजें बताया जाएगा। ये इंट्रो है तो यहां पर भी अच्छे से हम समझते हैं। चलो भाई अब बात कर लेते हैं हम यहां से, यहां पर आपका नेपाल लिखा गया है भाई, चलो हम एक बार और फिर से लिख देते हैं, ये नेपाल है। अब नेपाल से सीमा साझा करने वाले पूछा जाता है कौन कौन से जिले हो गए, तो भाई नेपाल से आप देखेंगे ये पीलीभीत है। कौन सा है? पीलीभीत है। पीलीभीत के बाद लखीमपुर खीरी, फिर बहराइच और श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और ये महाराजगंज। ठीक, तो यहां से एक, एक, दो और ये तीन, तीन और ये चार, ये पांच और ये छह और यहां पर जो आपका महाराजगंज है सात। तो नेपाल के साथ कुल कितने जिले हो गए बच्चे? ये सात जिले जो हैं नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं। याद रखेंगे, एक अंतरराष्ट्रीय सीमा जो साझा होता है यूपी से नेपाल के साथ साझा होता है। किसके साथ? नेपाल के साथ एक अंतरराष्ट्रीय सीमा साझा होती है। कौन से जिले हैं, कितने जिले हैं, तो ये सात जिलों के बारे में हमने पूरी की पूरी चर्चा करी। ठीक, तो ये बात ध्यान रखेंगे। चलो अब यहीं से बिहार के बारे में भी पूछ लिया जाता है। किसके बारे में? बिहार के बारे में भी पूछ लिया जाता है कि बिहार के साथ कितने जिले यहां से सीमा साझा करेंगे। भाई सूक्ष्मता से देखेंगे, ये मैप है, यहाँ पर आपको लिखा पढ़ी करना ही पड़ेगा हमें, तो थोड़ा ध्यान देंगे तो पता चलेगा। और वैसे भी आपके पास होगा तो वहां से भी आप अच्छे से समझ सकते हैं। यहाँ पर सुनेंगे क्या तरीका है और कैसे कैसे क्वेश्चन बनते हैं। ठीक, चलो तो बिहार से यहां से देखेंगे बच्चे तो यहां पर जो है महाराजगंज, महाराजगंज के बाद आपने यहां पर देखा कुशीनगर। तो कुशीनगर जो है ये आपका पहला जिला हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा बच्चे? ये पहला जिला हो जाएगा जो कौन सा कहलाएगा? कुशीनगर। पहला जिला ये बिहार के साथ सीमा साझा करने वाला। कुशीनगर के बाद हम आ जाएंगे बच्चे देवरिया के पास, देवरिया के बाद बलिया, यानी कि यहां तक तीन हो गए। फिर ये गाजीपुर चार, और यहां से देखेंगे चंदौली पांच, और हम्म तो ये गाजीपुर और चंदौली पांच और छह। फिर से देख लेंगे भाई एक बार, ये कुशीनगर है, कुशीनगर के बाद देवरिया हो जाएगा, देवरिया के बाद बलिया हो जाएगा, तो ये तीन हो गया, और गाजीपुर चार हो जाएगा, और यहां से आपका ये चंदौली दिख रहा है, चंदौली पांच हो जाएगा, और इसके बाद सोनभद्र हो जाएगा छह। ठीक, तो ये छह हो गए, और कोई सा एक बच रहा है भाई, एक यहां पर कोई सा छुप रहा है। चलो तो ये सात जिले जो है कुल किसके साथ?
बिहार के साथ भी सीमा साझा करते हैं। कितने? सात जिले बिहार के साथ सीमा साझा करते हैं। तो नेपाल के साथ और बिहार के साथ भी सात जिले सीमा साझा करते हैं। पूर्वी जिला आपको पता हो गया, पश्चिमी, उत्तरी, दक्षिणी, ये सारी बातें। और और एक क्वेश्चन सबसे जरूरी यहां से जो पूछा जाता है भाई, ये मध्य प्रदेश वाला, कौन सा? मध्य प्रदेश वाला। यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है सबसे ज्यादा जिलों के साथ सीमा कौन सा राज्य साझा करता है। तो याद रखेंगे भाई, ये जो एमपी है ये सबसे ज्यादा जिलों के साथ, अगर यहां से देखेंगे तो ये आपका ललितपुर है, या यहां तक देखेंगे यहां तक आपका इसका विस्तार है मध्य प्रदेश का, ठीक। तो मध्य प्रदेश ये आपका आगरा से यहां से शुरू हो जाएगा, ये इसकी बाउंड्री है, यहां पर राजस्थान हो जाएगा। आगरा से शुरू करते हुए ये आपका कहां तक आया है? सोनभद्र तक। कुल जिलों की संख्या कितनी है बच्चे? ग्यारह जिलों के साथ ये सीमा साझा करता है। कौन? मध्य प्रदेश। और मध्य प्रदेश के साथ एक क्वेश्चन और पूछता है, क्या पूछता है भाई? पूछा जाता है जो ललितपुर जिला है ये तीन तरफ से किस राज्य से घिरा हुआ है? ललितपुर जिला जो है ये तीन तरफ से किस राज्य से घिरा हुआ है? तो ललितपुर एमपी के साथ तीन तरफ से घिरा हुआ है। कई बार क्वेश्चन पूछा है कि ललितपुर या कौन सा जिला जो एमपी के साथ तीन तरफ से घिरा है, तो ललितपुर। और ललितपुर एकमात्र जिले के साथ सीमा साझा करता है, किसके साथ? झांसी के साथ। ये सारी जो बातें यहाँ पर हो रही हैं भाई ये आपके इंपॉर्टेंट हैं और सीमाओं से बड़े अच्छे अच्छे क्वेश्चन यहाँ से बने हुए हैं, ठीक। तो इस बात का सभी के सभी स्टूडेंट ध्यान रखेंगे। और हाँ, ये बात हो गई। और आपकी बात आ जाती है यहां से कौन सी? राजस्थान वाली। तो राजस्थान को यहां से याद रखेंगे भाई, ये आपका मथुरा है और ये आगरा है। आगरा और मथुरा ये दो जिले सीमा साझा करते हैं राजस्थान के साथ, आगरा और मथुरा दो जिले। अब एक बात और यहां से याद रखेंगे, जो आपके वर्षा वगैरह पूछा जाता है, सबसे ज्यादा वर्षा का कहां पर देखा जाता है? तो गोरखपुर में देखा जाता है। कहां पर? सबसे ज्यादा गोरखपुर में। और सबसे कम की बात करी जाए तो ये मथुरा के बारे में याद रखेंगे। अब देखेंगे जो मानसून आता है, जो मानसून आता है कहां से आता है भाई? ये पूर्वी से ही आता है, पूर्वी आपका पूर्वी और उत्तरी से लेकर आता है। नेपाल से आप जानते हैं ये जो जिले सटे हुए हैं, यहां से देवरिया और ये गोरखपुर होते हुए, यानी कि इस रीजन में ज्यादा बारिश होगी। और ये मानसून यहां से पहुंचते पहुंचते कहां तक, जब मथुरा तक आता है भाई बड़ी देर हो जाती है, क्योंकि काफी लंबा डिस्टेंस है। तो क्या होता है, मानसून कम हो जाता है, अपना बारिश वारिश बीच में हो जाती है। तो इस वजह से जो मथुरा का सबसे कम वर्षा का कारण क्या है कि इसका जो है सबसे इस छोर से, जैसे दो हाथ आपके हैं, एक हाथ इधर एक हाथ इधर, यहां से यहां की दूरी, यानी कि कहने का मतलब समझेंगे कि एक छोर से दूसरे छोर तक पहुंचते पहुंचते मानसून the end हो जाता है, इसी कारण से यहां पर वर्षा कम हो जाती है। ठीक, ध्यान रखेंगे। और ज्यादातर स्टूडेंट क्या अनुमान लगाते हैं कि ये रेगिस्तान से सटा हुआ है राजस्थान से, तो इसलिए नहीं होती। भाई ये कारण नहीं होता है, वर्षा का मानसूनी कारण होता है, उसका किसी से सटे होने का कोई विशेष यहाँ पर मतलब नहीं है, खासकर मथुरा की बात। ठीक, तो मथुरा में बारिश कम होने का कारण आपने समझ लिया, कई बार पूछा गया है। चलो ये बात हो गई भाई। और यहां से हमने बता दिया सहारनपुर से कौन कौन से, हरियाणा, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश। तो सबसे कम सीमा साझा करने वाला कौन सा है, हिमाचल प्रदेश के बारे में यहां से हमने बताया कि सबसे कम सीमा साझा करता है कौन सा है भाई, यहां पर ये हिमाचल प्रदेश सबसे कम सीमा साझा करता है। और सबसे ज्यादा वाला कौन सा है, एम पी। यानी कि मिनिमम पूछेगा तो मध्य आपका हिमाचल प्रदेश और मैक्सिमम पूछेगा तो मध्य प्रदेश। ये दो बातें यहां से याद रखेंगे। ठीक, तो अभी इसमें यहीं तक रखते हैं। आगे आपको जब पूरा का पूरा जियोग्राफिकल बातें चलेंगी तो वहां पर और विस्तार से जो भी बातें यहां पर छूट रही हैं उसकी चर्चा करेंगे। ठीक बेटा, चलो अब अगले पॉइंट पर आ जाते हैं। इसके कुछ संक्षिप्त की और देखते हैं यूपी से संबंधित, जो इसके नाम वगैरह से संबंधित है, राजधानी, जो भी बातें हैं। चलो भाई यहां से भी हम थोड़ा थोड़ा चर्चा कर ही लेते हैं। पहला यहां से देखेंगे हम, प्रदेश का नाम जो रखा गया ये अठारह सौ छत्तीस से उत्तर पश्चिम प्रांत रखा गया। अठारह सौ छत्तीस में क्या था, उत्तर पश्चिम प्रांत। और अठारह सौ छत्तीस के बाद जो अठारह सौ सतहत्तर आया तो इसका नाम बदल दिया गया, आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत हो गया। क्या हो गया, आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत हो गया। और इसके बाद सतहत्तर के बाद जब उन्नीस सौ सैंतीस आया, नाइनटीन थर्टी सेवन, इसमें क्या कर दिया गया, इसको केवल यूनाइटेड प्रोविंस कर दिया गया या संयुक्त प्रांत कर दिया गया। कब संयुक्त प्रांत कर दिया गया, ध्यान रखेंगे ये नाम से जुड़ी जो बातें, इसका नाम बदला गया है, कई बार पूछी गई है। ठीक, तो इसको जरूर ध्यान रखेंगे। चलो भाई, और इसके बाद जो सैंतीस था इसमें संयुक्त प्रांत रखा गया और छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से क्या बोला गया, उत्तर प्रदेश बोल दिया गया। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से ये उत्तर प्रदेश बोल दिया गया। ठीक, ये छब्बीस नहीं चौबीस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, चौबीस। इसके बारे में थोड़ा सा संशय रहता है, कुछ एक ऑथेंटिक किताब इसको छब्बीस बोलते हैं, कुछ चौबीस बोलते हैं, लेकिन अगर आपको देखा जाए यहां से एक बात को हम परिपेक्ष बनाते हैं। कौन सी बात, जो यूपी दिवस हम मनाते हैं बच्चे, क्या मनाते हैं, यूपी दिवस।
तो यूपी दिवस तो हम भाई चौबीस जनवरी को ही मनाते हैं। कब मनाते हैं? चौबीस जनवरी को। तो इस हिसाब से तो यही बात सही लगती है, तो हम भी यहां पर क्या करेंगे, चौबीस ही मानकर चलते हैं। तो ये चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से क्या हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया। यानी कि क्वेश्चन पूछेगा कि वर्तमान यूपी अपने परिप्रेक्ष्य में कब आया या अपने नाम से कब जाना गया, तो कब बताएंगे, नाइनटीन फिफ्टी में ये उत्तर प्रदेश के नाम से जाना गया। इसके पहले का इतिहास क्या है, छत्तीस में उत्तर पश्चिम प्रांत, सतहत्तर में आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत, और सैंतीस से क्या कर दिया गया, केवल यूनाइटेड प्रोविंस करा गया। और फिर अंततः क्या आया, एक चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास का दिन, और इसे उत्तर प्रदेश कर दिया गया। और उत्तर प्रदेश दिवस चौबीस जनवरी को ही मनाते हैं। और यहीं से एक बात कनेक्ट करेंगे, चौबीस जनवरी दो हज़ार अठारह यहां से आपका एक योजना शुरू करी गई भाई, कौन सी, ओ डी ओ पी, एक जिला एक उत्पाद। ठीक, कौन सी, एक जिला एक उत्पाद योजना शुरू करी गई। और इसका जो उद्घाटन वगैरह करा गया, इसका जो उद्घाटन है किसके द्वारा, किसने करा था भाई, तो ये रामनाथ कोविंद के द्वारा करा गया, रामनाथ कोविंद के द्वारा करा गया, जो कि एक दलित राष्ट्रपति थे भाई। इनके बारे में पूछा जाता है किस किस ये जाति से बिलोंग करते थे, इसके बारे में, और कहाँ के रहने वाले थे बच्चे, तो इनके बारे में याद रखेंगे, ये कानपुर के रहने वाले थे। कहाँ से, कानपुर से रहने वाले थे, कानपुर के। ये भी बात यहाँ से याद रखेंगे सभी के सभी लोग। ठीक, चलो भाई यहां तक हो गया। अब आ जाते हैं हम राजधानी की बात। प्रदेश की राजधानी अठारह सौ छत्तीस से क्या थी, आगरा थी। छत्तीस के बाद अठारह सौ अट्ठावन में क्या कर दिया गया, इलाहाबाद कर दिया गया। और इलाहाबाद का नाम भी बदल दिया गया है भाई, क्या कर दिया गया है, प्रयागराज कर दिया गया है। पहले भी इसका नाम प्रयाग हुआ करता था, ये तो अकबर आ गया भाई, उसका धर्म था दीन इलाही, तो इसने नाम परिवर्तित कर दिया। तो ऐसी चीजें चलती रहती हैं, जैसे जैसे राजनीति आती है ये सारी बातें होती रहती हैं। ठीक, तो अठारह सौ अट्ठावन से इलाहाबाद हो गई राजधानी की बात कर रहे हैं भाई। अगला उन्नीस सौ इक्कीस का जो दौर आया, वर्ष आया, ये लखनऊ को राजधानी बना गया। यानी कि उत्तर प्रदेश की राजधानी जो वर्तमान में लखनऊ है, साल उन्नीस सौ इक्कीस में बनाई गई, लेकिन ये पार्शियली बनाई गई। कैसे, आंशिक रूप से बनाई गई। पूर्णतः कब बनाया गया भाई, तो पूर्णतः जब आपका पैंतीस आया, उन्नीस सौ पैंतीस, पैंतीस छत्तीस भी कह सकते हैं। ठीक, उन्नीस सौ पैंतीस छत्तीस का साल जो आया, यहां पर राजधानी को कंप्लीटली बना दिया गया, पूर्णतः राजधानी बना दिया गया यूपी की। ठीक, तो ये सभी के सभी बातें आपको याद रखना है। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर एक पॉइंट यहां पर क्या है, एक एक क्वेश्चन है भाई। सीधे पूछ लेगा कि इलाहाबाद को कब राजधानी बनाया गया, तो बता देंगे अट्ठावन में। आगरा को पूछा जाएगा यूपी की राजधानी, छत्तीस में बताएंगे। यूपी को अंशतः कब बनाया गया, पार्शियली उन्नीस सौ इक्कीस में। पूर्णतः कब बनाया गया, पैंतीस में बनाया गया। ये सारी बातें याद रखेंगे। ठीक, चलो भाई अगली बात देखते हैं यहाँ से राज्य का, यहाँ से कुछ स्टैटिक पॉइंट को हमने इंक्लूड करा है, उसके बारे में भी चर्चा कर लेते हैं, क्या क्या यहाँ से स्टैटिक पॉइंट आपका बन रहा हुआ है। ठीक, चलो भाई, तो यहां से देखेंगे राज्य का पुनर्गठन जो करा गया ये एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को करा गया। कब? उन्नीस सौ छप्पन को करा गया, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। राज्य का जो विभाजन कर दिया गया, विभाजन के बारे में क्या याद रखेंगे, नौ नवंबर साल दो हज़ार को तेरह जिलों को काटकर ये बनाया गया। तो तेरह जिलों को काटकर बनाया क्या गया था भाई? उत्तरांचल बनाया गया था। क्या? उत्तरांचल, और इसी का नाम उत्तराखंड है, ये भी आप जानते हैं। अब नाम क्या कर दिया गया? उत्तराखंड। जब ये अलग हुआ था तो उत्तरांचल हुआ करता था। तो अभी मैप एक्सरसाइज जो हम कर रहे थे उसमें हमने बताया कि ये कुछ कुछ राज्य हैं जो एक ही साथ अलग हो गए थे। ठीक, चलो भाई, राजकीय भाषा के बारे में पूछा जाएगा तो उन्नीस सौ सैंतालीस से हिंदी और उन्नीस सौ नवासी से उर्दू। लेकिन ये कौन सी है? ये हिंदी प्रथम राजकीय भाषा है, प्रथम। और जो उर्दू है, कौन सी उर्दू, इसको याद रखेंगे बच्चे, पूछा जाता है सेकंड आपकी जो भाषा है, दूसरी राजकीय भाषा। दूसरी राजकीय भाषा के बारे में किस भाषा को स्वीकारा गया, तो यहां से आपको याद रखना है उर्दू के बारे में। और ये कई बार क्वेश्चन बना है भाई नाइनटीन एटी नाइन के बारे में कि उर्दू को द्वितीय राजकीय भाषा के रूप में हमने कब दर्जा दिया, कब स्वीकारा भाई यूपी गवर्नमेंट। ठीक, तो उन्नीस सौ नवासी। चलो अगली बात करेंगे राजकीय पशु की बात कर लेंगे। तो राजकीय पशु क्या है? बारहसिंघा है, या इसको स्वैम्प डियर बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई? स्वैम्प डियर या बारहसिंघा। जो बारहसिंघा ये उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है। ये देखो भाई, थोड़ा सा हमने इसको कोशिश भी करा है जोड़ने को। चलो यहाँ से घास फूस जमा देंगे, ये खाते पीते रहेगा। चलो अब अगली बात है राजकीय पक्षी की। तो राजकीय पक्षी कौन सी हो जाएगी भाई? ये सारस अथवा क्रौच या क्रेन भी बोला जाता है। और इसकी खासियत क्या है भाई? ये जोड़े में ही रहेगा, ऐसा कभी कभी पूछा जा सकता है या पूछा भी गया है, तो ध्यान रखेंगे। ये राजकीय पक्षी सारस या क्रौच या क्रेन बोला जाता है। ठीक, यहां तक सभी ने समझ लिया। चलो अगली बात देखते हैं राजकीय वृक्ष के बारे में। राजकीय वृक्ष क्या है भाई? तो राजकीय वृक्ष हम अशोका को जानते हैं, अशोका ट्री, ये रहा आपका अशोका ट्री। ठीक, और राजकीय पुष्प क्या है? पलाश है। ये चार जनवरी दो हज़ार ग्यारह से अंगीकृत करा गया, स्वीकृत करा गया, एक्सेप्ट करा गया, सारी बातें। ठीक, कब से? चार जनवरी दो हज़ार ग्यारह से। ये पलाश का आपका पुष्प है। हाँ, एक बात यहां से जरूरी है, क्या जरूरी है? इसके आ, साइंटिफिक नेम के बारे में पूछ लेता है, ब्यूटिया मोनोस्पर्मा करके याद कर लेंगे, ठीक। और जो मोस्ट ऑफ the important यहां से एक बात पूछी गई कई बार एग्जाम में कि ये जो पलाश का फूल है भाई, ये किस वृक्ष से है, किस वृक्ष से, यानी कि इसके वृक्ष का नाम क्या है। तो जो पलाश का पुष्प है, पलाश को एक और नाम से जानते हैं भाई, इसको टेसु भी कहते हैं, पलाश या टेसु कहते हैं। तो इसके वृक्ष का क्या नाम है बच्चे, याद रखेंगे, इसे ढाक कहते हैं। क्या कहते हैं? ढाक। तो कोई भी स्टूडेंट होगा भाई जो इस सदी का अभी अभी जो चार छह दस साल का होगा उसको तो नहीं जानते, या हो सकता है कभी ना कभी आपने अपने लाइफ साइकिल में ढाक के पत्ते पर कुछ खाया होगा, कुछ व्यंजन या कुछ भी कोई भोज्य सामग्री कुछ भी आपने खाया पिया जरूर होगा। जो पत्ते पे, जिस पत्ते पर आप खाते हैं वही है ये ढाक। तो ये इसके पीछे का एक रीजन था भाई कि हम इसको पुष्प क्यों माने। जो ढाक का पत्ता था, ढाक का पत्ता, फूल की बात अभी नहीं करते हैं, जो पत्ता था उस पत्ते को यहां पर क्या करा गया कि ध्यान रखा गया कि भाई जो ग्रामीण हैं, कुछ ग्रामीण आप देखते हैं मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, उनके रोजी रोटी का सोर्स होता है होता है भाई। और जो पत्ते हैं उस पर भी देख रहे हैं आप दुकानों पर, पहले तो अभी तो दुनिया भर की चीजें आ गई, पॉलीथीन वगैरह या आपके कागज वाले आ गए, इसके पहले वही यही चलता था आपका ढाक वाला। तो उस पर बढ़िया सब बनाते थे, बढ़िया पत्तल, हमने तो खाया भाई बहुत अच्छे से, और अच्छा भी होता है, इन्वायरमेंट के लिए भी बड़ा अच्छा होता है, क्योंकि वो आराम से पत्ता है, सूख के गल सड़ जाएगा, बात खत्म, ठीक। तो उस पर भोजन वगैरह खाते थे। तो सरकारों ने कहा चलो भाई आ, इसको भी थोड़ा सा, इसको अगर हम चिन्हित कर लेंगे, पुष्प बना देंगे, तो इस वजह से इस वृक्ष के बारे में सब जानेंगे। और थोड़ा सा जो जैसे ओ डी ओ पी आपकी जो चलाई गई योजना, ये ग्रामीण चीजों को यानी कि जो रूरल चीजें हैं इसको एक्सप्लोर करने का, ग्लोबली एक्सप्लोर करने का, तो बस यही थोड़ा सा इसका उद्देश्य था कि जो है इससे थोड़ा फायदा हो सकता है, ऐसा कुछ सोचा गया, ठीक, याद रखेंगे। अब अगला देखेंगे यहां से राजकीय चिन्ह के बारे में। राजकीय चिन्ह एक वृत्त में दो मछली और एक तीर धनुष, और ये राजकीय चिन्ह जो है नाइनटीन थर्टी एट में अंगीकृत करा गया, स्वीकृत करा गया, यानी कि यूपी गवर्नमेंट के द्वारा उन्नीस सौ अड़तीस में ये स्वीकारा गया, ठीक, ध्यान रखेंगे। और राजकीय चिन्ह यहां पर आपका है, ये एक वृत्त है भाई और इसमें दो मछलियां हैं, क्या है, दो मछलियां हैं, और यहां से गंगा और यमुना नदियों को मिलाता हुआ ये बात जो दिखाई गई है, ठीक, ये गंगा यमुना नदियों को मिलाने का बात करा गया है। और जो मछलियां हैं, मछलियां क्या बताती हैं भाई, ये अवध शासन का प्रतीक है। किसका? अवध शासन, अवध या अवध क्या, जो मुगल शासन था, क्या था, मुगल शासन था, अवध में मुगल शासन ऐसा था, अवध में मुगल शासन का प्रतीक, किसका, मुगल शासन का प्रतीक। जो अवध में मुगलों का शासन था भाई, था ही। लखनऊ में तो पूरा नवाब नगरी जानी जाती है, लखनऊ के नवाब, रामपुर के लोगों को भी बोला जाता है नवाबों का शहर, ठीक। तो ये पूछा जाता है मछलियां किसका है, प्रतीक है, तो अवध में मुगल शासन का प्रतीक। और इसके साथ साथ जो है जो ये नदियां मिलती हुई दिखाई दे रही हैं, जो आप देखते हैं प्रयागराज में गंगा, यमुना और सरस्वती को पृथ्वी के अंदर, भूमि के अंदर से आता हुआ मानते हैं, बोल देते हैं संगम। तो ये गंगा यमुना नदियों के संगम का प्रतीक है। और ये जो आपका धनुष और क्या है, बाण है, ये राम राज्य का प्रतीक है। क्या बताता है भाई कि जो यूपी है या अवध है, यूपी है, यहाँ पर कभी ना कभी राम राज्य था, था ही भाई, इसके बारे में सभी को पता है। ठीक, तो ये राम राज्य का प्रतीक बताती है कौन, ये धनुष और बाण। तो ये दोनों बातें सभी के सभी लोग याद रखेंगे। इसको एक्सेप्ट करा गया कब, नाइनटीन थर्टी एट में एक्सेप्ट करा गया। ठीक, तो ये सारी बातें यहाँ से पूछा जाता है। और जो मछलियां हैं अवध शासन का प्रतीक तो है ही, इसके साथ साथ पूछा जाता है कहाँ से लिया गया। तो अभी आपको एक जो है रूमी दरवाजे के बारे में पूछा गया था, रूमी दरवाजा, तो ये रूमी दरवाजे से लिया गया। और खास करके आ, कुछ एग्जाम में आपके रूमी दरवाजे के ऊंचाई वगैरह के बारे में भी पूछ लिया गया है, जो आपके छोटे छोटे एग्जाम है वनडे वगैरह, तो पूछ लिए जाते हैं ऐसे क्वेश्चन। तो इसकी ऊंचाई साठ फीट है और ध्यान रखेंगे कहां पर है, तो राजधानी लखनऊ में है। ठीक, अगली बात करेंगे राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सम्मिलित उत्तर प्रदेश के छह जिले। तो राष्ट्रीय राजधानी यानी कि एन सी आर की बात चल रही है, जो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में शामिल है कौन कौन से, मेरठ के बारे में याद रखेंगे, गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, हापुड़ और बागपत के बारे में याद रखेंगे, जो एन सी आर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में ये शामिल करे गए हैं। ठीक, चलिए अगली बात कर लेते हैं। एन सी आर में शामिल करने हेतु प्रस्तावित कुछ जिले हैं जिनको प्रस्ताव में भी रखा गया है, सोचा विचारा जा रहा है, चलो इनको भी हम इंक्लूड कर लेंगे आगे चलकर। तो ये कौन है, मुजफ्फरनगर है, शामली और मथुरा के बारे में याद रखेंगे। एन सी आर में शामिल करने हेतु विचाराधीन जिले, ये तो प्रस्तावित हैं, कभी भी शामिल कर लिए जाते हैं। कुछ विचाराधीन है यानी कि इनके बारे में अभी विचार बनाया जा रहा है, प्रस्ताव नहीं भेजा गया है। ठीक, विचार बनाया जा रहा है, जिसे शामिल कर लिया जाएगा। प्रस्ताव वाला क्या है अभी इस पर चर्चा करा जाएगा, इस पर चर्चा हो चुकी, ये दोनों में सूक्ष्म अंतर है। ठीक, चलो तो ये कौन कौन सा है, अलीगढ़, अलीगढ़ को हमने क्या बताया था, अट्ठारहवां मंडल अलीगढ़, हाथरस और सहारनपुर। तो इनको जो है ये विचाराधीन रखा गया है, किसके लिए, शामिल करने के लिए राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में। अगली बात है अप्रवासी भारतीय समस्याओं हेतु राज्य में एन आर आई, भाई जो नॉन रेजिडेंस इंडियन हैं उनके लिए भी एक विभाग बनाया गया। कब बनाया गया, तो ये दो हज़ार चौदह में बनाया गया, अट्ठारह जुलाई। तो मंथ याद रखना जरूरी नहीं, लेकिन ये जो आपका ईयर है इसके बारे में जरूर याद रखेंगे। दो हज़ार चौदह को एन आर आई विभाग की स्थापना करी गई, कहां पर, उत्तर प्रदेश में। ठीक, चलो भाई अगले पॉइंट पे देखते हैं हम।
अगला पॉइंट है जो विधानमंडल है ये कैसा है? ये द्विसदनात्मक है। कैसा है? द्विसदनात्मक विधानमंडल है, इसको भी याद रखेंगे। सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जिला कौन सा है? इलाहाबाद है, बारह सीटों वाला। और ये जो सीटें आवंटित करी जाती है बच्चे किस पर? तो ये जनसंख्या के आधार पर, यानी कि जो आपकी जनगणना करी जाती है, जितनी जनसंख्या होती है उसके अकॉर्डिंग ये सीटों का बंटवारा वगैरह कर दिया जाता है, कहां पर कितना रहेगा। तो इससे आपको एक बात याद रखनी है भाई, क्या याद रखनी है? जो इलाहाबाद है ये मैक्सिमम पॉपुलेशन वाला जिला है, सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला जिला है। कौन सा? सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला। अगली बात देखेंगे, सबसे कम विधानसभा सीटों वाले जिले, तो श्रावस्ती, महोबा और चित्रकूट, यहाँ पर दो दो जिले हो जाए, दो दो सीटें हो जाएंगी। यानी कि मैक्सिमम आपने पढ़ लिया कहाँ से? प्रयागराज। कम के बारे में कहाँ से पढ़ेंगे? चित्रकूट, महोबा और श्रावस्ती, यहाँ से दो दो सीटें केवल रखी गई हैं। ठीक, अगला है राज्य विधानसभा में आरक्षित सीटों की संख्या। तो राज्य विधानसभा में जो है ये सीटों की संख्या आरक्षित कितनी है? नवासी है। और इसमें भी पचासी जो है किसके लिए है? तो एस सी के लिए है, और चार सीटें एस टी के लिए, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति। तो अनुसूचित जातियों के लिए पचासी सीट जो है आपका रिजर्व है, और जो एसटीज हैं यानी कि अनुसूचित जनजातियां हैं इनके लिए चार सीटें आरक्षित हैं। विधान परिषद का गठन कब करा गया भाई? तो उन्नीस सौ सैंतीस में, उन्नीस सौ अड़तीस में उत्तर प्रदेश विधान परिषद का गठन करा गया। भाई विधानसभा चुनाव आने वाला है तो ये सारी चीजें जरूरी है, पूछी जा सकती है। ठीक, चलो भाई अगले पॉइंट पर आते हैं। उत्तराखंड के निर्माण से पहले अगर पूछा जाए तो उत्तराखंड का निर्माण कब बताया हमने? नौ नवंबर साल दो हज़ार को उत्तराखंड का निर्माण करा गया था। ये अपने तेरह जिलों को लेकर अलग हो गया, उत्तरांचल के नाम से जाना गया, बाद में इसे उत्तराखंड कर दिया गया। ठीक, चलो अब यहां से क्या कह रहा है कि जो उत्तराखंड निर्माण से पहले विधान परिषद में सीटों की संख्या कुल कितनी थी? तो ये एक सौ आठ थी जब उत्तराखंड इंक्लूड था। तेरह जिलों को लेकर ये अलग हो गया, और इसके अलग होने के बाद वर्तमान की बात करेगा तो कितनी हो जाएंगी? सौ। तो सौ और एक सौ आठ, आठ का अंतर पड़ा, तो ऐसे इसको समझ लेंगे, याद कर लेंगे। ठीक, चलो भाई प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? अस्सी है। एस सी एस टी के लिए आरक्षित सीटों की संख्या सत्रह है एस सी के लिए, और एस टी के लिए जो है यहां पर कोई भी सीटों का आरक्षण नहीं करा गया। किसमें? लोकसभा की बात करी जा रही है। ठीक, याद रखेंगे। मतदाताओं की दृष्टि से सबसे बड़ा और सबसे छोटा, तो मतदाताओं की यानी कि वोटर्स की अगर गिनती करेंगे उसमें सबसे बड़ा गाजियाबाद है और सबसे छोटा कौन सा है? ये बागपत है। ठीक, तो ये सारी की सारी बातें यहां से याद रखेंगे।
चलो भाई अगली बात करेंगे, राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है? इकतीस है। न्यायिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र कहां पर है? तो राजधानी लखनऊ में है। याद रखेंगे जो न्यायिक राजधानी जानी जाती है यूपी की वो इलाहाबाद है, क्योंकि जो हाई कोर्ट है हमारा वो इलाहाबाद में है। लेकिन जो प्रशिक्षण दिया जाता है, यहाँ पर बोला गया न्यायिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र, तो ये राजधानी लखनऊ में नाइनटीन एटी सिक्स में ये स्थापित करा गया, स्टेब्लिश करा गया। ठीक, उच्च न्यायालय इलाहाबाद में है, खंडपीठ इसकी एक है राजधानी लखनऊ में। तो यहां से ध्यान रखेंगे भाई, जो यूपी है इसका एक खंडपीठ राजधानी लखनऊ में है। अन्यथा कभी कभी स्टूडेंट समझते हैं कि भाई दो दो उच्च न्यायालय हाई कोर्ट है, न्यायालय है, तो इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान रखेंगे कि उच्च न्यायालय एक ही है जो इलाहाबाद में है, खंडपीठ इसकी राजधानी लखनऊ में है। स्थापना कब करी गई? तो अठारह सौ छियासठ, अठारह सौ छियासठ में करी गई। ठीक, और जो स्वीकृत संख्या है जजों की, ये अपने भारत में सबसे ज्यादा जजों की संख्या कहां पर है? न्यायाधीशों की संख्या जो है ये सबसे ज्यादा कहां पर? तो इलाहाबाद हाई कोर्ट में एक सौ साठ। ठीक, याद रखेंगे। अगली बात है आर्थिक अपराधों के लिए विशेष न्यायालय, तो ये राजधानी लखनऊ और आगरा, मेरठ और वाराणसी, इसके बाद फिर बरेली। आर्थिक भाई वही रुपए पैसे वाली जो बात है, आर्थिक का मतलब ही रुपया पैसा, अर्थव्यवस्था। तो ऐसे संबंधित जो अपराध होते हैं ये कहां कहां पर हैं? लखनऊ, आगरा, मेरठ, वाराणसी और बरेली के बारे में याद रखेंगे। ठीक, चलो भाई अगला देखते हैं, प्रदेश में कुल छह औद्योगिक न्यायाधिकरण है, कहां पर? एक प्रयागराज में और लखनऊ, मेरठ, आगरा, कानपुर और गोरखपुर। तो ये कभी कभी पूछ लिए जाते हैं कि कुल कितने औद्योगिक न्यायाधिकरण है, ये संख्या पूछी जाती है, जिले जरूरी नहीं है। ठीक, श्रम न्यायालय के बारे में पूछता है तो बताएंगे संख्या में श्रम न्यायालय बीस है भाई। श्रम जो आप रोजी रोटी जो भी रोजगार करते हैं, कोई भी काम, ये श्रम से संबंधित हो जाता है। संभागों मंडलों की संख्या हमने बताई अट्ठारह, अट्ठारह मंडल अलीगढ़ ये दो हज़ार आठ में बनाया गया। और सबसे बड़े संभाग कौन कौन से हैं हमने बताया, कानपुर यहाँ पर छह जिले, लखनऊ और मेरठ कुल छह छह जिले। याद रखेंगे भाई, पूछा जाता है निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा संभाग नहीं है, इसके अंतर्गत कौन कौन जिलों की संख्या पूछ ली जाती है। ठीक, तो यहां से याद रखेंगे छह छह जिले कानपुर, लखनऊ और मेरठ, ये सबसे बड़े मंडल या संभाग हैं। ठीक, चलो भाई अगली बात देखेंगे, सबसे छोटे संभाग कौन से हैं? तो मिर्जापुर, आजमगढ़, बस्ती, झांसी और सहारनपुर। तो यहां से तीन तीन जिले हैं। राज्य में छोटे बड़े नगरों की कुल संख्या कितनी है? तो दो नौ सौ पंद्रह है। ये जो सेंसस आपकी जनगणना हुआ था दो हज़ार ग्यारह, इसके आंकड़े के अनुसार छोटे बड़े कुल नगर यूपी में कितने हैं? तो नौ सौ पंद्रह है। ठीक, अगली बात है जनगणना के समय जनगणना नगर कितने थे भाई? तो ये दो सौ सड़सठ थे जनगणना के समय कुल जनगणना नगर।
चलो अगली बात है, सर्वाधिक जनगणना में नगरों सर्वाधिक जनगणना नगरों वाला जिला, यानी कि जनगणना के समय सबसे ज्यादा नगर किस जिले में थे, तो वाराणसी के बारे में याद रखेंगे, ये चौंतीस नगर हैं। कितने? चौंतीस नगर थे, ये जनगणना के समय की बात है। अगली बात है, आवास एवं विकास परिषद कितने हैं, तो कुल चौवन आवास एवं विकास परिषद हैं। कहां पर? उत्तर प्रदेश में। ये बात भी सभी लोग ध्यान रखेंगे। ठीक, चलो भाई अगला देखेंगे, तहसीलों की संख्या कितनी है, तीन सौ इक्यावन है। ब्लॉकों की संख्या कितनी है, कुल ब्लॉक कितने हैं यूपी में, आठ सौ छब्बीस ब्लॉक हैं। योजनाबद्ध नगर कौन है भाई, तो योजनाबद्ध जो प्लान सिटी होते हैं, प्लान्ड नगर के बारे में ये कैसे है, प्लान टाउन, जो हर चीजें एक व्यवस्थित तरीके से होती है। योजना का मतलब प्लान तरीके से, जैसे नाली कहाँ पर होनी चाहिए, डस्टबिन वाला डब्बा कहाँ पर होगा, सारी चीजें एकदम अच्छे तरीके से। तो कौन कौन से हैं भाई, Noida, Greater Noida, New Kanpur city और सुशांत गोल्फ सिटी और न्यू काशी। और यहां से सुशांत गोल्फ सिटी और न्यू काशी, तो सुशांत गोल्फ सिटी तो भाई राजधानी लखनऊ में है और न्यू काशी ये बनारस में बनारस में बनाया जा रहा है, इसको डेवलप करा जा रहा है। और ये दोनों हाल ही के हैं, ये ट्रिपल पी मॉडल पर पब्लिक प्राइवेट और पार्टनरशिप जो तरीके से बनाया जाता है। ठीक, तो ये योजनाबद्ध प्लान्ड टाउन के बारे में पूछेगा तो पांच बता देंगे। चलो भाई नगर निकाय वाले कुल नगर पूछेगा तो सेवन थर्टी फोर बता देंगे, सात सौ चौंतीस। प्रदेश में केंद्रीय कारागार पूछेगा भाई, सेंट्रल जेल, तो यहां से आपको याद रखना है बरेली, आगरा, वाराणसी, इटावा, फतेहगढ़ और नैनी के बारे में। ठीक, अब यही बरेली में जो है एक और बढ़ा लेंगे भाई, महिला के लिए खोल दिया गया है महिला जेल, तो ये हो जाएगा आपका सात हो जाएगा, कितना, सात हो जाएगा यूपी में। और आगरा में जो है ये प्रथम सेंट्रल जेल, प्रथम केंद्रीय जेल जो है उन्नीस सौ चौरासी में ये अंग्रेजों के जमाने में बनाया गया था भाई। कहां पर? ये प्रयागराज में। पूछा जाएगा पहला सेंट्रल जेल कहां पर, तो प्रयागराज में नाइनटीन एटी फोर में ये आपका बनाया गया था। और महिला केंद्रीय जेल के बारे में पूछेगा तो कहां पर बताएंगे, बरेली में। ये बरेली में एक पुरुष वाला है और दूसरा यहाँ पर नया हाल ही में जो बना ये महिला वाला बना। ठीक, तो इसके बारे में याद रखेंगे, ये केंद्रीय जेल है भाई। चलो अगली बात कर लेते हैं यहां से, प्रदेश में नारी बंदी निकेतन, तो नारी बंदी निकेतन एक ही है, ये राजधानी लखनऊ में है। ठीक, और किशोर सदन अल्पवयस्क कारागार तो एक है, ये बरेली में है। संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान कहां पर है, ये राजधानी लखनऊ में उन्नीस सौ चालीस में बनाया गया। प्रदेश का पहला केंद्रीय कारागार यहां पर हमने बताया आगरा, ये आपको याद रखना है नाइनटीन एटी फोर के बारे में। ठीक, प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लगाया गया यूपी में? पच्चीस दो उन्नीस सौ अड़सठ से पच्चीस दो उन्नीस सौ उनहत्तर तक। और अभी तक कुल जो है कितने बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया यूपी में? तो अभी तक की जो संख्या है, आंकड़े हैं, ये दस बार उत्तर प्रदेश में कुल मिलाकर राष्ट्रपति शासन लगाए जा चुके हैं। ठीक, चलो भाई ये भी बात हमने कर ली। अगली बात यहां से देखेंगे, मुख्यमंत्री व देश के प्रधानमंत्री कौन कौन रहे, यानी कि यूपी के मुख्यमंत्री, और वैसे यूपी को जो बोला जाता है ये प्रधान प्रधानमंत्री देने वाला प्रदेश बोला जाता है। अभी तो हाईवेज प्रदेश बोला जा रहा है, सबसे ज्यादा हाईवेज जो आपके नेशनल हाईवेज। और इसके साथ साथ याद रखेंगे प्रधानमंत्री के बारे में भी, तो चौधरी चरण सिंह और बीपी सिंह के बारे में यहां से याद रखेंगे, विश्वनाथ प्रताप सिंह और चौधरी चरण सिंह, ये मुख्यमंत्री भी रहे और बाद में प्रधानमंत्री भी बन गए। ठीक, राज्य एवं देश की प्रथम महिला राज्यपाल श्रीमती सरोजिनी नायडू, ये राज्य की भी है और देश की, दोनों तरीके से क्वेश्चन पूछता है, तो दोनों के बारे में आपको याद रखना है। ठीक, अगली बार देखेंगे सर्वाधिक बार राज्यपाल तो कौन रहा है? मोहम्मद शफी कुरैशी और बी एल जोशी, इन्होंने दो दो बार यूपी के राज्यपाल का कमान संभाला है, ये भी बात आप याद रखेंगे। स्वतंत्रता के बाद प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन सा? तो ये राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन। ठीक, और वर्तमान की बात करेंगे तो सतीश महाना को याद रखेंगे। चलो भाई इसकी भी बात हमने कर ली। अगला है सर्वाधिक बार विधानसभा अध्यक्ष, तो श्री आत्माराम गोविंद खेर और केसरीनाथ त्रिपाठी, ये तीन तीन बार जो है विधानसभा अध्यक्ष रह चुके हैं। वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष हमने पहले ही बता दिया, ये सतीश महाना। विधानसभा अध्यक्ष व मुख्यमंत्री पद को सुशोभित किया तो कौन है ये? श्रीपति मिश्र और श्री बनारसी दास। ये सारे के सारे जो एक एक पॉइंट आप देख रहे हैं भाई, ये क्वेश्चन सीधे पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो इसका जो है थोड़ा सा ध्यान रखा करेंगे और इसको रिवाइज भी करेंगे बार बार। ठीक, चलो स्वतंत्रता के बाद प्रथम विधान परिषद या सभापति कौन है? तो ये चंद्रभाल के बारे में यहां से याद रखेंगे। चलो और अगली बात है सर्वाधिक बार विधानसभा अध्यक्ष, तो श्री आत्माराम गोविंद खेर और केसरीनाथ त्रिपाठी तीन तीन बार। वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष, ये तो भाई वही पेज रिवाइज हो गया। चलो अगली बात यहां से देखेंगे, राज्य सूचना आयोग का गठन चौदह सितंबर दो हज़ार पांच को, तो ये पूछा जाता है राज्य सूचना आयोग कब गठित करा गया? चौदह सितंबर दो हज़ार पांच को। ठीक, एंटी टेररिस्ट स्क्वाड यानी कि ए टी एस का गठन कब करा गया? तो ये दो हज़ार सात में करा गया। नागरिक सुरक्षा संगठन की बात पूछेगा तो क्या बताएंगे? नाइनटीन सिक्सटी टू में। और राज्य सुरक्षा आयोग कब? तो ये बारह जुलाई दो हज़ार तेरह में। और इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? सी एम साहब होते हैं, मुख्यमंत्री होते हैं इसके अध्यक्ष। ठीक, तो ये बात भी यहाँ से सभी लोग ध्यान रखेंगे भाई। चलो, तो ये पूरा का पूरा हमने डिस्कशन, एक संक्षिप्त अवलोकन, इतिहास जो भी समझेंगे एक शॉर्ट में। अगर ये क्वेश्चन सिर्फ यही क्लास हमने, इसीलिए टाइम तो कम था मेरे पास, मैंने फिर भी इसको जो है पूरा का पूरा कंप्लीट कराया, क्योंकि अगर ये पूरा क्लास आप पढ़ लेंगे तो कोई भी अगर यूपी पीसीएस तक का भी बैठेंगे तो तीन चार क्वेश्चन तो आपके निकल आएंगे इसी क्लास से। तो इसको एक दो बार रिवाइज कर लेंगे। ये प्रीवियसली आस्क्ड कुछ हमने वन लाइनर के रूप में भी रख दिया था और कुछ मोटी मोटी बातों के बारे में डिस्कस करा जो हमेशा ही पूछा जाता है। ठीक, तो आज का सेशन भाई यहीं पर हम एंड करेंगे और उम्मीद करते हैं भाई सभी लोगों ने बढ़िया से पढ़ा लिखा होगा, समझा होगा। तो आज के लिए इतना ही भाई, जय हिंद।